धर्मा लाइफ पर मैं हूँ आपके साथ चेतना और शनी गोचर करने वाले हैं 17 जन्वरी 2023 को अब शनी माराज जो हैं जब यह गोचर करेंगे कुम राशी में तो ऐसे में क्या होगा और किन-किन राशी पर पढ़ने वाला है इसका असर इसके बारे में हम आज की इस वीडियो में जानेंगे क्योंकि यह गोचर करेंगे तो इसके कारण बहुत सारी उतल-पुतल तो मचेगी ही बगर बावजूद इसके किन-राशी विशेश पर यह क्या असर डानने वाले हैं इसको हम आज इस वीडियो में जानेंगे ऐसे में आर्थिक नुकसान जो होगा या फिर कोई और परिशानी आपको आएगी इसके बारे में हम करेंगे बात खासकर कुछ राशियां जिन पर बहुत ज्यादा प्रभाव जो वो पड़ेगा उसी के बारे में आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे ऐसे में क्या-क्या उपाय भी कर सकते हैं वो वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी शुरुआत करते हैं सबसे पहले तुला राशी से तुले यानिक लीप्रा राशी अब से आपके उपर धाया का प्रभाव जो है वो रहने वाला है अगली राशी जिस पर शनी के इस गोशर का प्रभाव काफी ज्यादा पड़ेगा वो है मिथुन राशी आपके लिए सबसे बड़ी समस्या जो है वो ये आएगी कि आपको आपके खर्चों को ना ज्यादा संभालना पड़ेगा आपसे ऐसे में घर में भी परिवार वालों से थोड़ी दूरी जो है वो बढ़ सकती है और इस कारण सेहत पर भी प्रभाव जो है वो पड़ सकता है आपके आपको इसके लिए क्या करना है उपाय आपके लिए ये है कि संध्या काल में पीपल के पेड के पास सरसों के तेल का दीपक जो है वो आप जलाएए इससे आर्थिक समस्या में आपको बहतरी मिलेगी लाब होगा अगली राशी जिसके बारे में हम बात करेंगे जिन पर शनी का ये गोचो जो है वो प्रभाव डालेगा वो है कुम्भ राशी कुम्भ राशी आपकी जो साड़े साती का जो दूसरा चरण है वो शुरू होने वाला है ऐसे में आपके लिए थोड़ी से मुश्कले जो है वो बढ़ सकती है ऐसे में आर्थिक खानी जो हो सकती है आपको थोड़ी सी कोशिश करें कि इस समय एक उपाई जरूर कर लें हनुमान चालिसा जो है उसका रोज पाठ करें यही आपको सलाह है अगली राशी जिस पर शनी का प्रभाव पड़ेगा वो है धनू राशी आपके लिए भी शनी का प्रभाव जो है वो आपकी आर्थिक स्थिती पर पड़ेगा आर्थिक खानी जो है उसके रूप में आपको दिख सकता है शनी का प्रभाव आपकी राश्य अगर इसमें है या नहीं नीचे कॉमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताईए और ऐसी और विडियोज और उपायों के लिए देखते रहिए धर्मा लाइव